हेलो फ्रेंड्स वेल्कम टू माइच चानल आज मैं आपको बताऊंगी कैसे हम घर पर बना सकते हैं बहुत ही एफेक्टिव जॉइन पेन रिलीफ ओईल तो चलिए देखते हैं कैसे बनाएं तो दोस्तो सबसे पहले हम जिंजर और गार्लिक को ग्रेट कर लेंगे जैसा कि आप वीडियो में देख सकते हैं हमने जिंजर को ग्रेट कर लिया है अब हम गार्लिक लेंगे और गार्लिक को भी ग्रेट कर लेंगे लेके लिए हम घर की ही चीजों का इस्तमाल करेंगे जैसे कि मैंने यहां पे लिया है काले तिल, अजवाइन, लॉंग, मेती दाना, दालचीनी, तेजपत्ता और हल्दी गैस पर मैंने एक कढाय ली है, उसमें मैंने towards 500 जीफ, अब हम गर्म होने के लिए रख देंगे तो अब हम इसमें आड़ करेंगे अपने मसाले अभी मैंने इसमें डाला है दालचीनी अब हम इसके इंदर डाल देंगे लॉंग अब हम इसमें डालेंगे तेज पत्ता, मेथी दाना अजवाइन अब हम सारे ही इंग्रीडियंट्स को धीमी आज पर ऐसे ही पकाएंगे दस मिनट के लिए हम इस तेल को ऐसे ही लो फ्लेम पर पकाते रहेंगे ताकि जो इसमें सारे इंग्रीडियंट्स है उसका अर्क जो है वो इस ओईल में आ जाए ये सबी इंग्रीडियंट्स जो हमने इसमें डाले हैं वो दर्द में राहत पहुचाते हैं ये तेल बहुत ही एफेक्टिव होता है अगर आपके जॉइन पेंस है या अर्थराइटिस है हमने जो जिंजर और गार्लिक को ग्रेट किया था वो हम इसमें अब डाल देंगे अब हम तेल को धीमी आज पर दस मिनट के लिए ऐसे ही पकने देंगे और हम इन सब को तब तक पकाएंगे जब तक ये अच्छे से पक के काले न पढ़ जाए दस मिनट हो चुके हैं और हमारा पेन रिलिफ ओईल बनके रेडी हो चुका है और ये कुछ इस तरीके से दिखेगा ये देखे दोस्तों हमारा तेल काला पढ़ गया है इससे पता चलता है कि सारे इंग्रीडियेंट्स अच्छे से पक गए है ओईल जब ठंड़ा हो जाएका तब हम इसको छान लेंगे स्ट्रेनर की हेल्प से और जो ये हमें इंग्रीडियेंट्स डाले थे इन्हें हम डिसकार्ड कर देंगे तो दोस्तों ये देखिए हमारा घर पर ही और घर की ही चीजों से बना हुआ पेन रिलीफ ऑईल बनके रेडी है ये सबी इंग्रीडियेंट्स जो हम इसमें डाले हैं वो दर्द में राहत पहुचाते हैं ये तेल बहुत ही एफेक्टिव है अगर आपको जॉइंट पेन है अर्थराइटेस है या कोई भी बाडी में पेन है तो ये बहुत ही एफेक्टिव ऑईल है आप इसे स्टोर करने हाथों पर ले फिर जहां भी आपको पेन है वहां लगाकर अच्छे से मसाज कर ले इस ओईल को लगाकर आपको बहुत रिलीफ मिलेगा अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आईए तो लाइक शियर कमेंट ज़रूर करें और मेरी चैनल को सब्सक्राइब करें थैंक यू